Online earning के कुछ ऐसे तरीके हैं जो नहीं करने चाहिए। मिसाल के तौर पे आजकल हनी ट्रैप लोगों को किया जाता है डिजिटल तरीके से। हनी ट्रैप से मुराद ये नहीं है कि आपको कच्चे में बुलाए जाएं, लेकिन कच्चा रूट दिखाकर लोगों को पेज के ऊपर बुलाया जाता है, ऑडियंस ली जाती है। इसी तरह फेसबुक के ऊपर बहुत सारे पेजेस आपने देखे होंगे, सुबह सुबह खूबसूरत और वाहियात ख़वातीन की तस्वीर लगा के गुड मॉर्निंग, हाय, मेरे साथ कौन शादी करेगा, कौन मुझसे चैट करना चाहता है, वांट टू मैरी मी, और ये इस तरह करके काफ़ी सारी आपने देखा होगा तस्वीर फेसबुक के ऊपर अचानक आ रही होती हैं। तो बहुत सारे लोग दिल फेंक भी होते हैं, जनरल ऑडियंस जो है उन्हें पता नहीं लगता। पेज के ऊपर जहाँ पे एक्शन बटन होता है बेसिकली कॉन्टैक्ट अस का, तो वहाँ पे जाके कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करते हैं, शायद इस खातून से राब्ता हो जाए। भाई वो खातून नहीं है, पीछे मर्द बैठा हुआ है। मर्द ने कॉन्टैक्ट अस पे कोई ना कोई ऐड का लिंक लगाया हुआ है। जिस तरह आप bit.ly link shortener है, आप कोई भी लिंक क्लिक करते हैं वो आपको पहले ऐड दिखाता है और फिर इंप्रेशंस के हिसाब से उस शख्स को पे करता है जिसने वो ऐड लगाया है। इसी तरह जो कॉन्टैक्ट अस पे ऐड लिंक लगा होता है, बेसिकली वो उसको पैसे जा रहे होते हैं। आप जैसे ही लिंक पे क्लिक करते हैं तो आपको ऐड सामने आ जाता है। ऐड आने के बाद उसको तो पैसे चले जाते हैं, लेकिन आपके ईमान का पता चल जाता है। इस तरह के लोग आपके गली मोहल्ले में हो सकता है आपके साथ वाले घर में बैठकर पेजेस मैनेज कर रहे हों, आपको पता ना हो। लोग पूछते हैं कि यार लड़का क्या कर रहा है, वो रिश्ता देखने लोग आ रहे हैं, वो कहते हैं लड़का ऑनलाइन काम कर रहा है। काम क्या कर रहा है वो किसी को नहीं बताता, वो खुफिया कर रहा होता है। इस तरह के लोग उनमें शामिल होते हैं। ये नहीं है कि सारे जो लोग खुफिया रखते हैं वो यही काम कर रहे हैं, लेकिन बहुत बड़ी तादाद लड़कों की आजकल ये काम कर रही है। तो मैं इनको रोकना भी नहीं चाह रहा कि आप लगे हैं अब मुझे बता के थोड़ी करेंगे, मैं रोकूंगा तो रुक थोड़ी जाएंगे। लेकिन उन लोगों के लिए जो इन पेजेस के ऊपर जाकर कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, तो इनको पता होना चाहिए कि आपका कांटेक्ट किसी लड़की से नहीं होगा, आपकी वजह से उस भाई साहब को रेवेन्यू जाएगा जो आपको सुबह सुबह गुड मॉर्निंग कह रहा है। इन दी एंड यार कमाने के और बहुत सारे तरीके हैं, ये क्या तरीका है? आप क्यों इससे पैसे कमाने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई और काम करें, कोई स्किल सीखें। मैं हमेशा कहता हूँ कुछ ना कुछ सीखें। अगर आप इंटरनेट के ऊपर बैठकर रोज़ाना के 10 से 15 घंटे लगा रहे हैं तो आप कुछ लर्न करें जो आपके काम आए। ये Online Earning का ये घटिया से बेहुदा कोई तरीके नहीं है। इससे आप अपने आप को भी ख़राब कर रहे हैं, अपनी सोसाइटी को भी ख़राब कर रहे हैं, तो अवॉइड करें इन चीज़ों से। Thank you.